क्वेश्चन है, an electric bulb is connected to a 220 volt generator. एक electric bulb है वो 220 वोल्ट generator से कनेक्टेड है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर आपको दिया गया है। If the current drawn by the bulb is 0.50 ampere, यदि करंट जो बल्ब ले रहा है उसकी वैल्यू है 0.50 एम्पियर, फाइंड इट्स पावर, इसकी पावर बताओ। तो यहाँ पर जो फार्मूला आपका लगेगा वो क्या लगेगा, P is equal to V into I। आपके पास V भी है, आपके पास I भी है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ए पार्ट। ठीक है, यहाँ पर आपको V दिया है 220 वोल्ट, दूसरा आपको I दिया है, I कितने दी है आपको 0.50 एम्पियर। पावर का फॉर्मूला लिखेंगे V into I, P is equal to V into I। P है आपका 220 वोल्ट और मल्टीप्लाई 0.50 एम्पियर। तो यहाँ पर आप कर सकते हो, 0 लिख लोगे, फाइव ज़ीरो ज़ा, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव टू ज़ा टेन एंड वन इलेवन। टू से पहले आपका डेसिमल आ गया, तो यानी कि पावर कितनी आ गई आपकी 110 वॉट। ये आपका फर्स्ट आंसर आ जाता है। ठीक है, सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट है an electric refrigerator rated 400 watt operates 8 hours a day. एक इलेक्ट्रिक refrigerator है जो कि 400 वॉट का है, पावर दी है यहाँ पर उसकी, उसको ऑपरेट किया जाता है 8 घंटे एक दिन में, यानी कि ये आपको टाइम दिया है। Calculate the energy per day, हर दिन की एनर्जी कितनी खर्च हो रही है वो आपको निकालना है। किसमें निकालना है वैल्यू, kilowatt hour में। ये भी आपका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है आपका, पावर इनटू टाइम। तो E is equal to हो गया आपका P into T। Power दिया है यहाँ पर आपको 400 वॉट और टाइम दिया है आपको 8 आवर, यानी कि यहाँ पर एनर्जी कितनी आ गई आपकी थर्टी टू, एट फोर सा थर्टी टू हंड्रेड वाट आवर। आपको निकालना है kilowatt hour में। आपको पता है कि 1 वॉट कितना हुआ, 1 अपॉन थाउजेंड kilowatt. तो यानी कि आपने वैल्यू को कैसे निकाला, 3200 अपॉन थाउजेंड। ठीक है, अब यहाँ पर 3.2 kilowatt आ गया ये और आर, यानी आपकी एनर्जी की वैल्यू कितनी आ गई, E is equal to आ जाता है आपका Three point two kilowatt hour. यही आपसे पूछा गया, आपका आंसर ये आ जाता है। ठीक है, एनर्जी का आगे answer. C part of the question है आपका, स्टेट द डिफरेंस। आपको डिफरेंस बताना है किसमें, kilowatt में और kilowatt hour में। तो kilowatt, kilowatt जो है वो किस क्या है, this is the SI unit of power. Kilowatt is the SI unit of power, और जो kilowatt hour है ये है आपकी एसआई यूनिट ऑफ एनर्जी। तो ये आपका थर्ड आंसर भी कंप्लीट हो जाता है कि दोनों एसआई यूनिट्स हैं, kilowatt power की यूनिट है और kilowatt hour एनर्जी की यूनिट है। तो अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन वीडियोस के मिलते रहेंगे। Thank you.